जहां एक तरफ फ्रांस और भारत, इन दोनों में क्या चल रहा है, आपको बता दें फ्रांस और भारत की साझेदारी जो दिख रही है उससे कहीं ज़्यादा है। तो वहीं दूसरी तरफ मालदीव को अब तगड़ा वाला झटका मिला है, सऊदी अरब की तरफ से भी एक बड़ा संदेश मिल गया है। वहीं दूसरी तरफ भारत ने भी साफ कर दिया है कि मालदीव में क्या होने जा रहा है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर एक ट्वीट देख रहे हैं आप, ये ट्वीट किया गया है भारत के नेवी के द्वारा। दरअसल हुआ क्या है, भारत में इंडियन और फ्रेंच नेवी के सेवनटीन्थ स्टाफ टॉक को डिस्कस किया गया है, यानी स्टाफ के बीच बातचीत को डिस्कस किया गया है। कहां-कहां एक दूसरे के साथ सहयोग कर सकते हैं उन चीज़ों को डिस्कस किया गया है। और ये सब कुछ कब हुआ है तो आपको बता दें ये हुआ है सात फरवरी को। और यहाँ पर इनका पूरा डेलीगेशन पहुंचा था, तस्वीरों में ही आप देख सकते हैं। और भारत की तरफ से भी पूरा डेलीगेशन था। छह से लेकर सात फरवरी तक यहाँ पर ये बातचीत हुई है। अब बहुत सारी चीज़ें हैं, आपको लगेगा अच्छा ये तो नॉर्मल टॉक होता है, नॉर्मल बातचीत होती है, इसमें कौन सी बड़ी बात है। अगर बातचीत हो गई है तो आप यहाँ पर बहुत गलत हैं। आपको बता दें हिंद महासागर में बहुत सारी चीज़ें बदल रही हैं और इस बदलते हुए हिंद महासागर में भारत भी अब वो पुरानी वाली रणनीति नहीं अपना रहा है। कैसी रणनीति तो आपको बता दें, हमने अक्सर ये देखा कि श्रीलंका हो, मालदीव हो, बांग्लादेश हो या फिर इस इलाके के छोटे-छोटे पड़ोसी हो, पाकिस्तान हो, ये क्या करते हैं, ये मौके का फायदा उठाते हैं। पाकिस्तान के साथ तो खुली दुश्मनी है, पर बांग्लादेश की बात करें, मालदीव की बात करें और श्रीलंका की बात करें तो ये क्या करते हैं कि हमारी ऐसी पोजीशन है, अगर तुम हमारा साथ नहीं दोगे तो हम चाइना की तरफ चले जाएंगे। ये वाली स्थिति अक्सर देखी जाती है। तो इस बार ना भारत ने काफ़ी लंबे समय से एक बड़ी अच्छी लंबी रणनीति चली है और इस रणनीति को कहते हैं फिश हुक स्ट्रेटजी। और ये जो फिश हुक वाली स्ट्रेटजी है, ये स्ट्रेटजी एकदम से कामयाब होती हुई दिख रही है। बहुत ही बढ़िया ढंग से यहाँ पर राजनीति बदल रही है। और ये जो मालदीव है या फिर श्रीलंका है या फिर बांग्लादेश है, ये अपनी मनमानी कभी नहीं कर पाएंगे। फ्रांस और भारत रणनीतिक साझेदार से कहीं गुना ज़्यादा आगे निकल चुके हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि दोनों के बीच में रिश्ते छोटे-मोटे रिश्ते हैं, नहीं। अभी मैक्रोन ने इस वीडियो को रिलीज किया और इस वीडियो में इन्होंने यहाँ पर आने की, जो भारत में आने की पूरी गाथा को बताया कि हम यहाँ पर गए थे, ये मेरा एक्सेप्शनल ट्रिप था, इन्होंने पूरा इस वीडियो में शेयर किया है। पर भारत के साथ फ्रांस के रणनीतिक सहयोग बढ़ रहे हैं और ख़ास तौर पर हिंद महासागर क्षेत्र में इसका एक बहुत बड़ा कारण है। आपको बता दें, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं ये क्या है, तो ये आपको देखने को मिल रहा है इंडियन ओशियन। इंडियन ओशियन का जो ये गहरा रंग देख रहे हैं आप, ये गहरा रंग दरअसल बताता है इनका स्पेशल इकोनॉमिक जोन एरिया कुछ इस तरीके से है। तो हिंद महासागर की अगर मैपिंग करेंगे तो एक बड़ा हिस्सा आपको देखने को ऐसा मिलेगा। अब यहाँ पर फ्रांस का रोल क्या है, तो फ्रांस की नेवी, भारत की नौसेना काफी समय से मिलकर हिंद महासागर क्षेत्र में अपने वर्चस्व को बढ़ा रहे हैं। आपको बता दें, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख रहे हैं आप, अगस्त 2023 का ये आर्टिकल है, जब फ्रांस के प्रेसिडेंट मैक्रोन श्रीलंका पहुंचे थे। उनका श्रीलंका से कोई मतलब नहीं था, लेकिन 2023 अगस्त के महीने में यानी पिछले साल ये श्रीलंका पहुंचे थे। उसके बाद एक और चीज देखिए आप, और ये है जुलाई का महीना, जब फ्रांस का नेवी शिप चुपचाप कोलंबो पहुंचा था। और ठीक उस समय कहा जाता है जिस समय पीएम मोदी की पेरिस की ट्रिप हुई थी। तो पीएम मोदी के पेरिस ट्रिप के बाद दो चीजें देखने को मिली, फ्रांस श्रीलंका पहुंचता है, फ्रांस के युद्धपोत भी श्रीलंका के आसपास पहुंचते हैं। अब इसी बीच एक ऐलान होता है, the diplomat की खबर देखते हैं आप। इस खबर में ये कहा जाता है कि भारत और फ्रांस दोनों ही इंडियन ओशियन में मजबूत तरीके से सामने आ रहे हैं। अब ये मजबूत तरीके से सामने आने का क्या मतलब है, तो आपको बता दें, स्क्रीन पर देख रहे हैं आप एक मैप, और ये मैप क्या है, ये बताता है कि किस तरीके से श्रीलंका, मालदीव, बांग्लादेश सब एक बार को धोखा दे देंगे तो भारत के काम कौन-कौन आने वाला है। ओमान का Duqm port, Andaman Nicobar, Sabang, Coco island, Diego Garcia, Mauritius और फ्रेंच टेरिटरी रीयूनियन आइलैंड। अब रीयूनियन आइलैंड के बारे में अगर नहीं जानते तो जान लीजिए, यहाँ पर ये भी मौजूद है। मतलब चीन का पक्का इलाज भारत के पास है। यही वजह है कि फ्रांस के साथ आप बढ़ती हुई साझेदारी देखेंगे। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने आखिरकार साफ कर दिया है कि भारत का क्या प्लान है और भारत के विदेश मंत्रालय ने एकदम साफ सुथरे ढंग से सामने रख दी है बात कि मालदीव के लिए वो क्या सोच रहे हैं। तो मालदीव के लिए विदेश मंत्रालय ने इस बात को कहा कि हम भारतीय सैनिकों को हटा लेंगे और वहां टेक्निकल स्टाफ बैठेंगे। और ये बात विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने गुरुवार को मीडिया ब्रीफिंग के दौरान ये जानकारी दे दी। जायसवाल ने कहा कि मालदीव को भारत से मिलने वाली मदद में कोई कटौती नहीं होगी और न ही कटौती हुई है, इसमें कमी नहीं की गई है और दोनों देशों के बीच में तीसरे दौर की बातचीत जल्द ही होगी। मालदीव और भारत के बीच डिप्लोमेटिक टेंशन के बीच में यहाँ मौजूद 80 सैनिकों की वापसी के मुद्दे में जायसवाल ने कहा कि फिलहाल वहाँ जो लोग मौजूद हैं उनकी जगह भारत का टेक्निकल स्टाफ तैनात किया जाएगा। उन्होंने इस मुद्दे पर तफसील से कुछ भी नहीं कहा। मालदीव को भारत की तरफ से दी जाने वाली मदद के सवाल पर भी विदेश मंत्रालय ने कहा कि इस बार के बजट में मालदीव को 770 करोड़ रुपए रखे गए हैं। हमने मालदीव के लिए बजट बढ़ाया है। इस बजट अलॉटमेंट को आने वाले वक्त में होने वाले चीजों के लिहाज से रिवाइज भी किया जा सकता है, इसके लिए इंतजार करना होगा। भारत आज भी मालदीव के विकास का अहम साझेदार है। मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइजू ने अपने देश में मौजूद भारतीय सैनिकों को लौटने के लिए 15 मार्च की तारीख तय की है। 2 फरवरी को दोनों देशों के बीच नई दिल्ली में तमाम मुद्दों पर दूसरे दौर की बातचीत हुई। इसमें तय किया गया कि भारतीय सैनिक 15 मार्च 2024 के बजाय 10 मई 2024 तक लौट सकेंगे। इस मामले में नई बात विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता से ये बताई गई कि सैनिकों की जगह टेक्निकल स्टाफ लेगा। उन्होंने इस मुद्दे पर कहीं भी मिलिट्री या सैनिक शब्द का इस्तेमाल नहीं किया। वैसे आपको बता दें, इस बीच सऊदी अरब की एक पूरी टीम पहुंची हुई है भारत। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। ये टीम यहां पर टूरिज्म सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए पहुंची है। अब ये देखिए, सबसे बड़ा सबक है मालदीव के लिए। दुनिया अब धीरे-धीरे अलग-अलग सेक्टर में अपने आमदनी को बढ़ाना चाह रही है, पर मालदीव जिस रास्ते पर चल रहा है उस रास्ते से सिर्फ उसको अपने इकोनॉमी के लिए एक बड़ा झटका ही मिल रहा है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में, आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।